आइडिया वीडियो, कक्षा एक और दो के बच्चों की माताओं के लिए। नमस्ते, आज की मीटिंग में आप सभी का स्वागत है। आशा है आपको पिछले हफ़्ते का आइडिया वीडियो पसंद आया होगा। चलिए आज के काम की शुरुआत करते हैं। पिछले हफ़्ते की चित्र वाचन कर कहानी सुनाने की गतिविधि, वस्तुओं का इस्तेमाल कर जमा घटा के सवाल हल करने की वर्कशीट और खाने में मिलावट वीडियो पर आपके अनुभव ज़रूर बताएँ। अब साथ लाई हुई वर्कशीट हाथ में पकड़कर फ़ोटो खींचते हैं। तब तक वीडियो पॉज करते हैं। हमारी इस गतिविधि का नाम है करके देखते हैं। माताओं को दो दो के समूह में खड़ा करें। बीच में एक टेबल रखें। टेबल की एक और खड़ी माता टेबल पर गिलास रखेगी और उसे फूंक मारकर दूसरी ओर खड़ी माता की तरफ़ भेजेगी। दूसरी माता गिलास प्लेट में इकट्ठा करेगी। तय किए गए समय में जिस समूह के ज़्यादा गिलास इकट्ठा होंगे, वह समूह विजेता होगा। यह गतिविधि होने तक वीडियो यहाँ पॉज करते हैं। आशा है यह गतिविधि सभी माताओं ने आनंद के साथ की होगी। अब आगे की गतिविधि देखते हैं, जिसका नाम है कुछ नया सीखते हैं। कभी कभी ज़्यादा रोटी बनती है तो उसे अलग व्यंजन बनाकर नाश्ते के रूप में खाया जा सकता है। आइए इस वीडियो से चपाती का चिवड़ा बनाना सीखते हैं।
हर रोज रोटी खाना कभी कभी उबाऊ हो जाता है। ऐसा लगता है कि कुछ चटपटा खाना चाहिए। इन्हीं रोटियों को तड़का लगाकर स्वादिष्ट बनाया जा सकता है, जिसे बच्चे भी पसंद करेंगे। चपाती का चिवड़ा। चपाती का चिवड़ा बनाने के लिए हमें चाहिए चार से पाँच चपाती। अगर ये चपाती लगभग 12 घंटे पहले बनाई है तो भी चलेंगी। उससे पहले बनाई हुई चपातियों का इस्तेमाल ना करें। एक प्याज, हरी मिर्च, धनिया, कड़ी पत्ता, नमक, राई, तेल। पहले प्याज और धनिया बारीक काट लें। चपाती के छोटे छोटे टुकड़े करें। के टुकड़े हाथ से या मिक्सर की मदद से भी किए जा सकते हैं।
हम यहाँ हाथों से किए हुए बारीक टुकड़ों का इस्तेमाल कर रहे हैं। अब कढ़ाई में थोड़ा सा तेल लें और राई का अच्छे से तड़का लगाएँ। फिर उसमें कड़ी पत्ता डालें और फिर प्याज। प्याज हल्का भूरा होने तक भूनें। अब उसमें मिर्ची डालें, नमक डालें। अब इसमें चपाती के बारीक किए हुए टुकड़े डालें और उसे कुरकुरा होने तक के लिए थोड़ी देर तक भून लें। इस पर बारीक कटा कटा हुआ धनिया सजाएँ। बढ़िया, हमारा चटपटा और कुरकुरा चपाती का चिवड़ा तैयार है। वैसे चपाती में सब्ज़ी डालकर हम समोसा भी बना सकते हैं या चपाती का लड्डू भी बनाया जा सकता है। ऐसे व्यंजन बच्चों को बहुत भाते हैं। तो आप बना रहे हैं ना चपाती का चिवड़ा?
इस वीडियो का फ़ायदा आपको कैसे हो सकता है? सभी माताएँ बारी बारी से समूह में बताएँ। चलिए अब आगे की गतिविधि देखते हैं, जिसका नाम है घर जाकर बच्चों से करवाएँ।
दी गई घटना पर चित्र बनाने के लिए बच्चों को प्रोत्साहित करें। इसके साथ ही दिए गए सभी अक्षरों का वाचन कर अक्षरों को जोड़कर लयात्मक शब्द बनाने की वर्कशीट घर में बच्चों के साथ पूरी करें।
क्या बच्चे ने बताई हुई गतिविधि और वर्कशीट करने में आनंद लिया? यह अनुभव हमारे साथ अवश्य साझा करें। आज की गतिविधियाँ यहाँ पर समाप्त हो रही हैं। ऐसे ही और नई जानकारियों और गतिविधियों के साथ अगले हफ़्ते फिर मिलते हैं। तब तक के लिए अपना व बच्चों का ख्याल रखें। धन्यवाद।